हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr.Chetan Trivedi, प्रैक्टिसिंग पीडियाट्रिशियन, आपका स्वागत करता हूँ। सबसे पहले तो मेरे पहले वीडियोस को लाइक और शेयर करने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। हमने एक वैक्सीन अवेयरनेस वीडियो जारी किया था जिसमें गुजराती फिल्म एक्टर और एक्ट्रेसेस ने कुछ क्वेश्चंस किए थे और हमने उनके जवाब दिए थे। अब कल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और आईसीएमआर की तरफ से एक नई गाइडलाइंस जारी की गई है जिसके हिसाब से कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स में चेंज है, मतलब बदलाव है। तो वो क्या बदलाव है वो, वो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। सबसे पहला सवाल कि जो महिलाएँ अपने बच्चे को स्तनपान कराती है तो क्या उनको हम कोविड का वैक्सीन लगा सकते हैं? तो नई गाइडलाइंस के हिसाब से हाँ, जो महिलाएँ या जो माताएँ अपने बच्चे को स्तनपान कराती है उनको हम कोविड का वैक्सीन सेफली दे सकते हैं। दूसरा सवाल, कोविशील्ड के दो डोज के बीच में क्या अंतर रखना चाहिए? तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की नई गाइडलाइंस के हिसाब से कोविशील्ड के दो डोज के बीच में कम से कम तीन से चार महीने का अंतर रखना ज़रूरी है। कोवैक्सीन के दो डोज के बीच में चार से छः हफ्ते मतलब फोर टू सिक्स वीक्स का अंतर रखना ज़रूरी है। अब सवाल कि किन व्यक्तियों को कोरोना की वैक्सीन को पोस्टपोन या डिले करना चाहिए? तो जिन व्यक्तियों को कभी कोरोना की वैक्सीन नहीं लगी है और उनको कोरोना इन्फेक्शन हुआ है, जो लैब डायग्नोस प्रूव है, मीन्स आरटीपीसीआर या रैपिड एंटीजन टेस्ट पॉजिटिव है, उनको रिकवरी के तीन महीने के पश्चात ही कोरोना का वैक्सीनेशन का शेड्यूल चालू करना चाहिए। जो व्यक्ति जिनको कोरोना की वैक्सीन का एक डोज लग गया है और दूसरा डोज लगाने से पहले कोरोना का इन्फेक्शन हुआ है तो उनको रिकवरी के तीन महीने के बाद ही दूसरा डोज लेना चाहिए। ऐसी व्यक्तियाँ जिनको कोविड इन्फेक्शन हुआ है और हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ा है, जिनको कॉन्वेलेसेंट प्लाज्मा या, अ, टोसिलिजुमाब, मोनोक्लोनल एंटीबॉडी जैसी ट्रीटमेंट करनी पड़ी है, तो उनको रिकवरी के तीन महीने के बाद ही कोरोना की वैक्सीन दी जा सकती है। चौथा ग्रुप कि जिन व्यक्तियों को कोई गंभीर बीमारी है जिसकी वजह से हॉस्पिटलाइज करना पड़ा है, तो उनको रिकवरी के at least four to eight weeks या एक से दो महीने के बाद ही कोरोना की वैक्सीन लगाई जा सकती है। अब जो व्यक्तियाँ ब्लड डोनेट करना चाहते हैं और उन्होंने या वैक्सीन ली है कोरोना की या उनको कोरोना इन्फेक्शन हुआ है, तो कब आप ब्लड को डोनेट कर सकते हो? तो जिन व्यक्तियों को कोरोना की वैक्सीन लगी हुई है वो वैक्सीनेशन के चौदह दिन के बाद ब्लड डोनेट कर सकते हैं। और जो व्यक्तियों को कोरोना का इन्फेक्शन लगा है तो उनको रिकवरी के बाद कोविड आरटीपीसीआर नेगेटिव होने के चौदह दिन के बाद आप ब्लड डोनेट कर सकते हो। तो यही एक कंडीशन है जहां आपको रिकवरी के बाद कोविड आरटीपीसीआर नेगेटिव प्रूव करना है, नहीं कि सभी व्यक्तियों को जिनको कोरोना इन्फेक्शन हुआ है। तो आपको रिपीट आरटीपीसीआर करके नेगेटिव प्रूव करना कोई ज़रूरी नहीं है, मतलब आप रिपीट मत कराइए।
अब जिन व्यक्तियों को वैक्सीनेशन लेने जाना है तो कई लोग ऐसा मानते हैं कि हम पहले रैपिड एंटीजन या आरटीपीसीआर करा के कोरोना नहीं है वो चेक करके वैक्सीनेशन लगवाने जाए। तो गवर्नमेंट की गाइडलाइंस वेरी क्लियर है कि आपको कोई रिपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधे सीधे वैक्सीनेशन सेंटर पर जाइए और आप वैक्सीनेशन करवा लीजिए। तो ये कुछ नए बदलाव थे जो मैं आपसे डिस्कस करना चाहता था। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ उसको लाइक और शेयर कीजिए। Stay happy and stay safe. Thank you so much.